हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनू आप सभी का दोस्त। तो आज का हमारा जो वीडियो है इसमें मैंने ITI Turner trade के फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का यहाँ पे कलेक्शन किया है। यहाँ पे हमने टोटल 180 क्वेश्चंस को प्रिपेयर किया है जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, क्योंकि यहाँ पे हमने जितने भी प्रश्न लिए हैं वो सारे भारत स्किल्स के क्वेश्चन बैंक से लिए हैं और आपके एग्जाम में जितने भी प्रश्न आते हैं वो सारे के सारे भारत स्किल्स के क्वेश्चन बैंक से ही पूछे जाते हैं। इस वीडियो के अंदर इन सभी प्रश्नों को कवर हम नहीं करेंगे। इस वीडियो के अंदर हम सिर्फ दस प्रश्नों को करेंगे और बाकी के जो प्रश्न होंगे उनकी मैं आपको PDF प्रोवाइड कर दूंगा, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। वीडियो देखने के बाद आप उस PDF को इजीली डाउनलोड कर सकते हो और इस वीडियो को आप जरूर देखना है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम जो प्रश्न करने वाले हैं वो आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो एग्जाम्स में सबसे ज्यादा बार रिपीट होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को बिना ज्यादा समय लिए। तो यहाँ पे सबसे पहला प्रश्न दिया गया है कि प्राथमिक चिकित्सा से संबंधित स्वर्णिम समय कौन सा होता है। तो जो स्वर्णिम समय होता है वह होता है किसी भी घायल व्यक्ति को चोट लगने के बाद पहले के जो 30 मिनट होते हैं उसे स्वर्णिम समय कहा जाता है, यानी कि गोल्डन टाइम। उस समय के अंदर अगर हम उसको प्राथमिक चिकित्सा उपचार देते हैं तो वो उसके लिए जीवन रक्षक हो सकता है। दूसरा प्रश्न है, रेती की सामग्री क्या है। रेती यानी कि जो फाइल होती है वह हाई कार्बन स्टील धातु की बनाई जाती है, जो कि ऑप्शन डी यहाँ पे आपका सही है। तीसरा प्रश्न है, एक्स द्वारा चिन्हित किए गए भाग का नाम क्या है। तो यहाँ पे जो आपको हैमर दिखाई दे रहा है ये एक बॉल पिन हैमर है जिसका इस्तेमाल रिवेटिंग में किया जाता है। और यहाँ पे जो आपको एक्स के रूप में चिन्हित पार्ट दिखाई दे रहा है जो कि साइड का हिस्सा है उसे कहते हैं हम चिक, जो कि ऑप्शन सी यहाँ पे आपका सही है। चौथा प्रश्न है, किस औजार का प्रयोग आंतरिक चूड़ी काटने के लिए किया जाता है। तो किसी भी ड्रिल किए गए होल के अंदर की तरफ चूड़ियां बनाने के लिए हम टैप का इस्तेमाल करते हैं, जो कि ऑप्शन बी यहाँ पे आपका सही है। इसके अलावा जो डाई होती है उसका इस्तेमाल बाहर की चूड़ियां काटने के लिए किया जाता है। पांचवा प्रश्न है, सामान्य कार्यों के लिए प्रयोग की जाने वाली ट्विस्ट ड्रिल का बिंदु कोण होता है। तो जो ट्विस्ट ड्रिल होती है उसका पॉइंट एंगल जो होता है वो 118 डिग्री का होता है, जो कि ऑप्शन बी यहाँ पे आपका सही है। छठा प्रश्न है, किस औजार का प्रयोग ड्रिल किए गए छिद्र को फिनिश करने में किया जाता है। तो ड्रिल किए गए होल की फिनिशिंग करने के लिए हम रीमर नाम के एक टूल का इस्तेमाल करते हैं, जो कि ऑप्शन ए यहाँ पे आपका सही है। सातवां प्रश्न है, गैस वेल्डिंग की नोजल बनाने के लिए किस सामग्री का प्रयोग किया जाता है। तो गैस वेल्डिंग की जो नोजल होती है उसको बनाने के लिए हम तांबे का इस्तेमाल करते हैं, जो कि ऑप्शन सी यहाँ पे आपका सही है। आठवां प्रश्न है, टैप और डाई के द्वारा किस प्रकार की चूड़ी उत्पादित की जाती है। तो जो टैप होता है उससे ड्रिल किए गए होल की आंतरिक चूड़ियां बनाई जाती हैं और डाई के द्वारा बाहर की चूड़ियां बनाई जाती हैं। और इनसे जो चूड़ियां बनती हैं उनका जो प्रकार होता है वो होता है we type, इस तरह से। तो सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, जो टैप और डाई होती हैं इनके माध्यम से we type की चूड़ियां बनाई जाती हैं। नौवां प्रश्न है, औजार का नाम क्या है। तो यहाँ पे जो आपको टूल दिखाई दे रहा है ये एक बाहरी थ्रेड चेजर है, यानी कि आउटसाइड थ्रेड चेजर। तो जो डाई होती है जिसके माध्यम से हम बाहर की चूड़ियां बनाते हैं उन चूड़ियों की फिनिशिंग करने के लिए हम इस औजार का इस्तेमाल करते हैं। तो जो चेजर होता है, चेजर नाम के जो टूल होते हैं वो चूड़ियों की फिनिशिंग करने के लिए काम आते हैं। तो जो चेजर होते हैं वो आंतरिक चूड़ियों के लिए भी होते हैं और बाहरी चूड़ियों के लिए भी होते हैं। दसवां प्रश्न है, चूड़ी निर्माण की चिप रहित विधि कौन सी है।
तो चूड़ी काटते समय आपने देखा होगा कि वहां पे छोटे-छोटे धातु के चिप्स बनते हैं, तो ऐसी कौन सी विधि है जिसमें चिप्स नहीं बनते हैं? तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन बी, जो थ्रेड रोलिंग विधि होती है उसमें चिप का निर्माण नहीं होता है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जो हो गया कंप्लीट। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए फायदेमंद रहेगा। अगर आपका कोई और सवाल है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हो। तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।